रविन्द्र जडेजा छोड़ेंगे CSK की कप्तानी, महेंद्र सिंह धोनी बनेंगे दोबारा कप्तान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel ASK Sports के और नई वीडियो में। तो दोस्तों क्या है बड़ी खबर बताएंगे सब कुछ इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी दोबारा से CSK के कप्तान बने तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो में बढ़ते आगे और देखते हैं पूरी अपडेट। दोस्तों IPL 2022 के आगाज से पहले जब खबर आई थी कि चेन्नई सुपर किंग टीम के खेमे से खबर के अनुसार महेंद्र सिंह धोनी ने कप्तानी छोड़ने का फैसला लिया था और उनकी जगह CSK कमान हरफन माना खिलाड़ी रविन्द्र जडेजा को सौंप दी गई थी। फ्रेंचाइजी ने यह फैसला IPL से ठीक दो दिन पहले लिया था और CSK ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर यह बयान जारी करते हुए कहा था कि महेंद्र सिंह धोनी की कमान रविन्द्र जडेजा के हाथों में सौंपी जा रही है और जडेजा ही टीम का अब नेतृत्व करेंगे। दोस्तों हम आपको बता दें कि यह फैसला लिया गया था क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी अपने IPL करियर के आखिरी पड़ाव पर हैं। वह रविन्द्र जडेजा साल 2012 से टीम का हिस्सा रहे और अब तक CSK की टीम से IPL खेल रहे थे। दोस्तों 33 साल के Ravindra jadeja Chennai super king team के तीसरे कप्तान थे। साल 2008 से ही महेंद्र सिंह धोनी ने अब तक टीम की कमान संभाल रखी थी, जबकि सुरेश रैना को छह मुकाबले में कप्तानी करने का मौका मिला था। दोस्तों हम आपको बता दें कि IPL 2022 के ठीक पहले महेंद्र सिंह धोनी ने बड़ा फैसला लिया था क्योंकि CSK टीम को अब नए कप्तान की जरूरत थी, इसके लिए फैसला लेना पड़ा था। लेकिन नए कप्तान के आते ही CSK टीम को लगातार हार का सामना करना पड़ रहा है। CSK टीम अब IPL 2022 में अब तक के दोनों मुकाबले हार चुकी है। वहीं दोस्तों हम आपको बता दें कि नए कप्तान रविन्द्र जडेजा के बनने के बाद CSK टीम का बल्लेबाजी ऑर्डर लगभग अच्छा चल रहा है, लेकिन टीम को लगातार हार का सामना करना पड़ रहा है, जिसके बाद CSK के फैंस यह मांग कर रहे हैं कि महेंद्र सिंह धोनी को दोबारा CSK के कप्तान बनाया जाए, जिसके बाद शायद CSK को टीम को हार का सामना न करना पड़े। क्योंकि दोस्तों CSK टीम एक अच्छी टीम हमेशा से बनी रही है और IPL के सबकी टीमों की नजर से देखें तो CSK की फॉरेन फॉलोइंग बहुत ही ज्यादा है। CSK के सभी फैंस लगभग यही चाहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी को ही टीम का कप्तान बनाए रखना जाना चाहिए, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी के फैसलों के अनुसार टीम जब चलती है तो टीम को हमेशा ही लगभग जीत प्राप्त होती है। तो दोस्तों आज की जानकारी में बस इतना ही। क्या आप भी चाहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी को दोबारा CSK कप्तान बनाना चाहिए या फिर नहीं? आप अपनी व्यक्तिगत राय हमें नीचे comment सेक्शन में बताएं। खबर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें तथा IPL से जुड़ी हर खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।